जय हिंद साथियों, नमस्कार। ट्रिपल सी की इस रिवीजन क्लास में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे और सभी क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करके आपको समझाएंगे ताकि अच्छे से आप रिवाइज कर सकें और आसानी से ट्रिपल सी का एग्जाम टॉप कर सकें। कल की क्लास आप सभी ने देखी होगी, जहां पर ट्रिपल सी एग्जाम के लिए हमने libre office की महामैराथन क्लास कराई थी रात 9 बजे से रात सवा बारह बजे तक। अगर नहीं देखी है तो उसे जरूर देख लीजिएगा। आप सभी लोग लगातार पूछते हैं कि सर ट्रिपल सी एग्जाम के लिए हम तैयारी कैसे करें, तो आप Abhay Excel Computer की 1100 प्रश्नों की ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को देख लीजिए। साथ ही साथ जो मैंने libre office की कल महामैराथन क्लास देख लीजिए, उन दोनों क्लासेस को आप अटेंड कर लेंगे तो किसी अन्य क्लास की आपको कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। आसानी से आप ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे 2000 क्वेश्चंस की पीडीएफ की लिंक दी गई है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हो। साथ ही साथ हर सुबह साढ़े सात बजे ट्रिपल सी की रिवीजन क्लासेस हो रही हैं, तो आप सभी लोग Abhay Excel Computer चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़ जाइए ताकि बेहतर तैयारी कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की एक क्लास। पहला प्रश्न है आपका, इनपुट फाइल के अंत में कौन सा नियंत्रण वर्ड संकेत करता है? सभी प्रश्न हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में मैंने लिखे हैं ताकि किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत ना हो। अब यहां पर दोस्तों बात हो रही है इनपुट फाइल के अंत में कौन सा नियंत्रण वर्ड संकेत करने का काम करता है। एग्जाम में लाइनक्स और यूनिक्स की कमांड से संबंधित काफी सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो यहां पर इसका राइट आंसर होगा option third control plus T. ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। कौन सा सोशल मीडिया साइट रोजगारोन्मुखी है? मींस निम्न में से ऐसी कौन सी सोशल मीडिया साइट है जो हमें रोजगार प्रोवाइड कराने का काम करती है? सोशल मीडिया से आपके एग्जाम में काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उन सभी क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करके मैं आपको यहां पर समझाता हूं। तो सबसे पहले यहां पर हम बात कर लेते हैं इसके राइट आंसर की। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट लिंक्डइन। ठीक है, लिंक्डइन एक ऐसी सोशल नेटवर्किंग साइट है जो हमें रोजगार, है ना, मींस एम्प्लॉयमेंट के क्षेत्र में काफी अच्छा काम कर रही है। यहां पर आप अपनी सीवी पोस्ट कर सकते हैं या फिर आपकी कोई कंपनी है वहां पर वैकेंसी है तो आप यहां पर शो करा सकते हैं। नेक्स्ट बात होती है फेसबुक की।
फेसबुक से ट्रिपल सी एग्जाम में काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है कि फेसबुक के फाउंडर कौन है, who is the founder of Facebook. तो फेसबुक के फाउंडर हैं मार्क जुकरबर्ग। कौन है? मार्क जुकरबर्ग हैं फेसबुक के फाउंडर। दूसरा प्रश्न फेसबुक से संबंधित आपके एग्जाम में यह पूछा जाता है कि फेसबुक पर एक बार में कितनी वीडियो या फोटो हम अपलोड कर सकते हैं। तो देखिए पहले जो लिमिट थी वो थी 30 की, 30 वीडियो या 30 फोटो कर सकते थे, लेकिन अब इसकी लिमिट को इंक्रीज कर दिया गया है। अब आप 80 फोटोज, ठीक है, 80 फोटो या वीडियो को पोस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फेसबुक से ही पूछा जाता है ट्रिपल सी एग्जाम में कि फेसबुक पर अधिकतम कितने दोस्त हम जोड़ सकते हैं, मीन्स हमारी मित्र मंडली कितनी हो सकती है, कितने लोगों की, तो 5000 लोगों को आप अपने मित्र मंडली में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फेसबुक से संबंधित ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है कि फेसबुक पर लाइव वीडियो स्ट्रीम कर सकते हैं या फिर नहीं। तो बिल्कुल सही है, फेसबुक पर आप लाइव वीडियो को स्ट्रीम कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है इंस्टाग्राम की। तो इंस्टाग्राम किससे संबंधित है, एक प्रश्न ट्रिपल सी में यह पूछा जाता है। तो इंस्टाग्राम आपका फेसबुक से संबंधित है। किससे? फेसबुक से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंस्टाग्राम से ही पूछा जाता है कि इंस्टाग्राम पर मैक्सिमम कितनी देर का वीडियो रिकॉर्ड करके पोस्ट कर सकते हैं। तो इंस्टाग्राम पर आप मैक्सिमम 60 सेकेंड का वीडियो रिकॉर्ड करके पोस्ट कर सकते हो। यहीं पर पूछ लेता है कभी-कभी ट्रिपल सी में कि मिनिमम कितनी देर का वीडियो हम रिकॉर्ड करके पोस्ट कर सकते हैं। तो मिनिमम 3 सेकेंड का वीडियो आप रिकॉर्ड करके पोस्ट कर सकते हो, मींस 3 सेकेंड टू 60 सेकेंड का वीडियो आप वहां पर अपलोड कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है व्हाट्सएप से। व्हाट्सएप किससे संबंधित है? तो यह भी आपका फेसबुक से संबंधित है, क्योंकि इन तीनों के मालिक प्रेजेंट टाइम पर फेसबुक के मार्क जुकरबर्ग ही हैं, क्योंकि इन्होंने व्हाट्सएप को खरीद लिया है, है ना। तो व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने लोगों को ऐड कर सकते हैं, यह क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो व्हाट्सएप में 256 लोगों को ऐड किया जा सकता है। जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताता हूं इनको आप नोट किया करिए, क्योंकि ये क्वेश्चन भी एग्जाम में काफी पूछे आते हैं, जिनकी काउंटिंग मैं अपने क्वेश्चन नंबर में नहीं करता हूं। अब नेक्स्ट, फिजिकल एड्रेस को और किस नाम से जाना जाता है, बताइए। फिजिकल एड्रेस को हम और किस नेम से जानते हैं? Logical address, IP address, MAC address या इनमें से कोई नहीं।
तो फिजिकल एड्रेस को हम जानते हैं मैक एड्रेस के नाम से। Option third is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन libre office स्प्रेडशीट में डिफॉल्ट फॉन्ट नेम है? libre office स्प्रेडशीट का मतलब libre office कैल्क में डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या होता है? ये तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। आइए यहां से हम राइटर से ही ओपन कर लेते हैं। न्यू पे जाके स्प्रेडशीट पर क्लिक कर देंगे तो हमारा libre office कैल्क ओपन हो जाएगा। यहां पर जूम कर लेते हैं, साइड में आप देख सकते हैं दिया गया है फॉन्ट नेम का ऑप्शन। तो यहां पर बाय डिफॉल्ट में क्या है, लिबरेशन सैंस है। बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है, तो 10 होती है, यहां पर दी गई है। तो हमारा क्वेश्चन था libre office कैल्क में बाय डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या होता है, तो लिबरेशन सैंस होता है। तो option second is right, note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, एक छोटा सा बुद्धिमान उपकरण इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें एक शामिल होता है। मींस उसे हम क्यों छोटा या बुद्धिमान उपकरण कहते हैं, उसमें क्या शामिल होता है, कंप्यूटर, प्रोग्रामेबल, माइक्रो कंप्यूटर या फिर सेंसर। सेंसर का उपयोग होता है आईओटी डिवाइस के अंतर्गत, ठीक है, तो इसे हम बुद्धिमान उपकरण कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, सेंसर, क्योंकि सेंसर के शामिल होने के कारण ही आईओटी डिवाइस बुद्धिमान उपकरण बनती है। आईओटी का फुल फॉर्म क्या होता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स होता है, ठीक है। ट्रिपल सी एग्जाम में कई बार पूछा गया है आईओटी का फुल फॉर्म, तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स होता है। अब नेक्स्ट, डब्ल्यूपीए का पूर्ण रूप क्या है? डब्ल्यूपीए, तो इसका फुल फॉर्म होता है वाईफाई प्रोटेक्टेड एक्सेस। ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में रिपीट हुआ है। अब next, to exit the Impress, Impress को बंद करने के लिए हम क्या करेंगे, एप्लीकेशन कंट्रोल मेनू आइकन पर डबल क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन मिनिमम बटन पर क्लिक करेंगे, नियंत्रण मेनू आइकन पर डबल क्लिक करेंगे या डॉक्यूमेंट क्लोज बटन पर क्लिक करेंगे। देखिए हम इम्प्रेस का उपयोग कर रहे हैं तो इम्प्रेस एक प्रेजेंटेशन है, कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, इसलिए ये ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं होगा। मिनिमाइज करने पर वह मिनिमाइज होगा, बंद तो होगा नहीं, है ना, तो ये भी आपका राइट नहीं होगा। इसका राइट आंसर होगा एप्लीकेशन कंट्रोल मेनू आइकन पर डबल क्लिक करके भी हम अपने libre office impress को क्लोज कर सकते हैं या फिर वहां से बाहर आ सकते हैं। अब नेक्स्ट, प्लेन टेक्स्ट में सिफर टेक्स्ट को परिवर्तित करने को क्या कहा जाता है? एग्जाम में इनसे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कभी सिफर को प्लेन में परिवर्तित करना क्या कहलाता है, कभी प्लेन को सिफर टेक्स्ट में परिवर्तित करना क्या कहलाता है।
दोस्तों अगर प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट किया जाता है सिफर टेक्स्ट को तो ये कहलाता है डिक्रिप्शन। क्या कहलाता है? डिक्रिप्शन। और अगर हम सिफर टेक्स्ट को प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं डिक्रिप्शन, और प्लेन टेक्स्ट को सिफर में करते हैं तो उसे हम इनक्रिप्शन के नाम से जानते हैं। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब next, L one is known as, L one का मतलब होता है दोस्तों लेवल वन एक हिसाब से। ठीक है, तो एल वन को हम प्राइमरी कैश मेमोरी के रूप में जानते हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड प्राइमरी कैश। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीट होता है, ठीक है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, ब्लॉक को श्रृंखला में कैसे शामिल नहीं किया जाता है? मींस इसमें से एक ऑप्शन ऐसा कौन सा है जिसके माध्यम से ब्लॉक को श्रृंखला में शामिल नहीं किया जाता है? Black sheep, orphan blocks, golden blocks या फिर जीनियस ब्लॉक्स। तो ब्लॉक को श्रृंखला में कैसे शामिल नहीं करते हैं? तो ऑर्फन ब्लॉक्स के द्वारा नहीं करते हैं। Option second is right. अब नेक्स्ट, स्मार्ट होम की अवधारणा किस तकनीकी का उदाहरण है? स्मार्ट होम, स्मार्ट होम आपने क्या कभी सोचा है आपके साथ ऐसा हो जाए, जैसे ही आप दरवाजे के पास पहुंचे दरवाजा आपका ओपन हो जाए, आप घर में जाएं, सोफे पर बैठें, ऑटोमेटिक म्यूजिक स्टार्ट हो जाए, वाह क्या बात है। फिर रसोई में चाय या कॉफी का ऑर्डर हो जाए। अब आप सोच रहे होंगे कि सर किस काल्पनिक दुनिया में खो गए, लेकिन दोस्तों ये काल्पनिक दुनिया ही आईओटी का उदाहरण है। आईओटी का मतलब इंटरनेट ऑफ थिंग्स, मींस इसके अंतर्गत ऐसी डिवाइसेस जिसमें स्विच दिया गया हो, मींस ऑन ऑफ करने का सिस्टम दिया गया हो, वो सभी आईओटी बन सकती हैं। आईओटी का मतलब आप ऑटोमेटिक से भी समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका आईओटी का उदाहरण है। इसी क्रम में स्मार्ट होम आपका आईओटी का उदाहरण है। आपके स्मार्ट रेफ्रिजरेटर भी आते हैं जिसे आप फ्रिज कहते हैं, तो वहां पर वह फ्रिज क्या करता है, हमें बताता है, जब भी हम उसे ओपन करेंगे वो बताएगा कि हमारे लिए कौन सा फूड बेटर है और कौन सा नहीं है, ठीक है। तो ये सब कुछ आपका आईओटी के अंतर्गत आता है। अब नेक्स्ट, पारा भरा नलिकाएं स्मृति का पहला रूप थी, लाजवाब हिंदी। इसीलिए हिंदी और इंग्लिश दोनों क्वेश्चंस को आप याद रखिएगा, ठीक है। अब यहां पर अगर पूछेगा कि पारा भरा नलिकाएं स्मृति का पहला रूप थी, तो बहुत सारे लोग आता हुआ क्वेश्चन गलत कराएंगे। पारा भरा नलिकाएं का मतलब है जो ट्यूब आपकी मरकरी से भरी हुई थी। तो फर्स्ट जनरेशन जो था वहां पर क्या था, वैक्यूम ट्यूब मींस निर्वात ट्यूब का उपयोग किया जाता था, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। मरकरी भरी ट्यूब जो है वो स्मृति का पहला रूप थी, बिल्कुल आपका ट्रू है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, पूरे यूआरएल में अधिकतम वर्ड हैं, मींस एक यूआरएल में अधिकतम कितने वर्ड होते हैं। यूआरएल का मतलब क्या होता है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या होता है? नोट कर लीजिएगा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। और एक यूआरएल में 255, 255 अधिकतम कैरेक्टर्स होते हैं। अब नेक्स्ट, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में निम्नलिखित में से किस प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है? बताइए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में हम VoIP, voice over internet protocol का उपयोग करते हैं। इसका फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, किसी फाइल में सम्मिलित कुल पंक्तियों, शब्दों और वर्डों को गिनने के लिए कौन सी कमांड का उपयोग किया जाता है? एग्जाम में लाइनक्स और यूनिक्स की कमांड से संबंधित काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसीलिए जो ई बुक मैंने बनाई है वहां पर अलग से लाइनक्स यूनिक्स की कमांड भी मैंने रखी है। ठीक है, तो यहां पर पूछा गया है count the total number of line, मतलब हमारी जो फाइल है उसमें कितनी लाइनें हैं, कितने वर्ड हैं, कितने कैरेक्टर हैं। मींस वर्ड काउंट का वर्क कौन सी कमांड करती है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी डब्ल्यू सी। ठीक है, डब्ल्यू सी कमांड ये काम करती है। अब next, alignment button Libre Office Writer में किस टूल बार पर उपलब्ध है? Status bar, formatting tool bar, standard tool bar या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अलाइनमेंट बटन जो है वो हमारी फॉर्मेटिंग टूल बार में उपलब्ध होती है। तो राइट आंसर इसका होगा option second, formatting tool bar. Alignment का मतलब जैसे कि आपका टेक्स्ट है उसे आप लेफ्ट, राइट, सेंटर जहां पर भी करना चाहते हैं आप अलाइनमेंट के द्वारा कर सकते हो। अब नेक्स्ट, एक तस्वीर के अंदर जानकारी छिपाने के लिए किस तकनीकी का उपयोग किया जाता है? मींस कोई फिगर है, उस फिगर के अंदर आप बहुत सारा डाटा छिपा सकते हैं, जिसको भी जानकारी है वही उस डाटा को प्राप्त कर सकता है, अन्य लोगों के लिए सिर्फ वह तस्वीर ही होगी। ठीक है, तो यहां पर पूछा गया है कि तस्वीर के अंदर जानकारी छिपाने के लिए किस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है? रूट किट्स, बिट मैपिंग, स्टेनोग्राफी या इमेज रेंडरिंग। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये भी आपका। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा डोमेन व्यावसायिक उद्देश्य तक सीमित है? ये क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में काफी बार रिपीट हुआ है। डोमेन से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, कभी डॉट कॉम के बारे में, कभी डॉट ओ आर जी के बारे में, कभी डॉट नेट के बारे में, कभी डॉट ई डी यू के बारे में।
तो व्यवसायिक उद्देश्य के लिए सीमित है, ये डॉट कॉम है। डॉट कॉम का मतलब कॉमर्शियल। कभी-कभी डॉट कॉम का फुल फॉर्म पूछ लेता है तो डॉट कॉमर्शियल या डॉट कॉमर्स होता है। डॉट ओ आर जी का संबंध ऑर्गेनाइजेशन से होता है। किससे होता है? ऑर्गेनाइजेशन मतलब किसी संस्था से संबंधित है। डॉट नेट का मतलब नेटवर्किंग से संबंधित है। किससे? नेटवर्किंग से संबंधित है। और डॉट ईडीयू का मतलब एजुकेशन से संबंधित है। ठीक है, तो आप इनको नोट कर लीजिएगा। अब next, I M E I stand for. I M E I होता क्या है, इसका उपयोग क्या है, इनसे काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए, एक प्रश्न यह पूछा जाता है कि खोजे हुए मोबाइल को खोजने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं। मीन्स जो मोबाइल खो गया है, अगर हम उसे प्राप्त करना चाहते हैं, उसे ट्रैक करना चाहते हैं, तो उसके लिए किसका उपयोग करते हैं? तो I M E I number का ही उपयोग करते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी, अर्थात ऑप्शन सेकंड इज राइट. ठीक है, याद रखिएगा। होता कहां पर है? तो मोबाइल में बैक साइड में अंदर आप देखेंगे तो वहां पर I M E I number दिया होता है। अब नेक्स्ट, न्यूज सर्वर किसके द्वारा सभी जानकारी न्यूज पढ़ने वालों को प्राप्त कराता है? जो भी न्यूज पढ़ रहे हैं वो किस सर्वर के माध्यम से पढ़ते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा एन एन टी पी। किसके द्वारा? N N T P. Triple C exam में एफ टी पी का फुल फॉर्म काफी बार पूछा गया है। तो एफ टी पी का फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होता है? File transfer protocol. और एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, निर्माण के दौरान एक अर्धचालक चिप में एम्बेडेड प्रोग्राम को क्या कहते हैं? बताइए। ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, ट्रिपल सी एग्जाम में काफी बार पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर होगा फर्मवेयर। निर्माण के दौरान एक अर्धचालक चिप में एम्बेडेड प्रोग्राम को फर्मवेयर के नाम से हम जानते हैं। अब नेक्स्ट, कौन सी सुविधा विंडोज 10 में बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण की अनुमति देती है? जब आप विंडोज 10 का उपयोग करते हैं तो वहां पर हमें एक फीचर मिलता है जिसके द्वारा हम अपने सिस्टम को सिक्योर कर सकते हैं बायोमेट्रिक के द्वारा। तो उस फीचर का नाम है Windows hello. Option third is right. Windows hello का उपयोग करके हम बायोमेट्रिक सुविधा का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जिन्होंने एकीकृत सर्किट का आविष्कार किया, मींस निम्न में से ऐसा कौन है जिन्होंने इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का आविष्कार किया था?
तो आईसी चिप का आविष्कार किया था रॉबर्ट नोई और जैक किल्बी, इन दोनों लोगों ने मिलकर किया था। तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन फोर्थ। ठीक है, आईसी चिप किसकी बनी होती है? तो याद रखिएगा आईसी चिप सिलिकॉन की बनी होती है। अब नेक्स्ट, आपकी ब्राउजिंग गतिविधि को ट्रैक करने के लिए सोशल मीडिया वेबसाइटों को ब्लॉक करने का एक लोकप्रिय टूल कौन सा है? मींस आप किस लोकप्रिय टूल का उपयोग करते हैं या ऐसा कौन सा टूल है जो सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है ब्राउजिंग गतिविधि को ट्रैक करने के लिए सोशल मीडिया वेबसाइटों का ब्लॉकर? तो इसको हम जानते हैं ब्लर के नाम से। किस नाम से? ब्लर के नाम से। ये सबसे ज़्यादा पसंदीदा टूल होता है। अब next, who is founder of internet? Internet का फाउंडर कौन है बताइए। तो इंटरनेट के फाउंडर हैं Vinton Cerf. Option second is right. दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही। जिनका भी एग्जाम है वो ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को जरूर देखिएगा और जो वीडियो के नीचे 2000 क्वेश्चंस की पीडीएफ की लिंक दी है वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके अच्छे से तैयारी करिएगा। और जिन्हें भी कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीखनी है वह हमारे दूसरे चैनल प्रोग्रामिंग ट्यूटोरियल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और क्लासेस को अटेंड करना स्टार्ट कर दें। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय।